आज ना आप लोगों का बहुत बड़ा मित दूर करते हैं मतलब कई लोगों का है आप काके लेकानी कई लोगों का है चली कि बहुत दूर करते है तो मित जो है वो यह है कि कई लोग सुछते हैं कि जब गाड़ी पुलिये से या डिलान से किसी पहाड़ी से नीचे उतर रही होती है उस वक्त अगर हम गाड़ी को न्यूट्रल में रखें तो वो कम फ्यूल खाती है बजाए जब हम गेर में रखें मान लो आपकी गाड़ी जो है आप किसी पहाड़ी से नीचे उतर रहे है और आपकी गाड़ी जो है वो चल रही है लगवग पचास की स्पीड पे और गाड़ी उस वक्त है मान लो फोर्थ गेर में फिफ्ट गेर में आपकी गाड़ी है और अगर आप इसको न्यूट्रल में गलत है, वो मुझे अभी तो पता है, लेकिन मैं एक मोबाईल लेकर है हूँ, मेरा जो मेरी I20 से कनेक्टेड है, और I20 बहुत दबा के पेट्रोल पीती है, तो इस गाड़ी से बेटर कोई नहीं बताएगा कि फ्यूल में कितना डिफ्रेंस आ रहा है, किस वक्त, जब नूटल में रखा, तब कितना माईलिज मिल रहा था, और जब गाडि को मतलब ग qualcosa गेर में रखा, पुली से उतरते है, तब कितना माईलिज मिला, तो अभी मैं चड़ रहा हूँ पुली और मैं क्या करने वाला हूँ, कि मैं पहले न्यूट्रल करूँगा, न्यूट्रल करने के साथ साथ स्पीड जो है, वो लगबग, मतलब 40 के असपास पुलिए के उपर से 40 के असपास में छोड़ूँगा, और तब तक नीचे जाता रहूँगा, जब तक गाड़ी को न्यूट्रल रखूँगा, और अपने गाड़ी के स्पीड चलो, 40 नहीं रह पाई कि आए गाड़ी जा चल रही है, तो मैं 35 पे लेके मने यूट्रल कर दी, ठीक है, गाड़ी मैंने नूट्रल कर दी और गाड़ी के स्पीड है, 37 के असपास, गाड़ी चल रहे है, और RPM जो है, वो देज देज डेज सैटल होते हो हो गया है 700, 50, 800 गास पास आ गया है गाड़ी का आर्बिम, माइलेज जो डिस्प्ले हो रहा है, वो हो रहा है, 45, 48, 50, 42, और 41, अब अल्मोस्स पुलिय से नीचे आगई गाड़ी, चीक है, तो 40, 41, 42 यह जो माइलेज है, यह डिस्प्ले हो रहा है, नॉर्मल माइलेज डिस्प है यहाँ पे, अब मैं वापेस जाता हूँ और गाड़ी पुलिय से नीचे उतरते वग गेर में रखूँगा, गेर में डालके रखते वग देखता हूँ कितना माइलेज डिस्प्ले होता है, अभी तो 40, 40 हो रहा था इसमें, अब देखता हूँ मैं कितना होता है, और अब बिलकुल पी कम नी हो रहा है, अभी भी 99.9 km per litre चल रहा है, अभी पीड जो है देज़े कम हो के 34 पे आ गई है, 35, 34, 35 अगई है, तो बात यह है कि आखिर ऐसा हो क्यो हो रहा है, ऐसा इसलिए होता है, दोस्तों, देखो, सबसे बहले आपकी गाड़ी जब चल रही होती है, थोड़ा सा फ्यूल रेक्वाइड होता है, ताकि AC भी चल सके, ताकि गाड़ी का मतलब बाकी इलेक्टरिक कॉम्पनेंट जो है, वो भी चल सके, और उसके वज़े से हमें माइलेश को हो रहा था, वो 40 का आसपस हो रहा था, यानि कि गाड़ी तो अपने आप डलान में जा रहा था, होता क्या है, फ्यूल सप्लाइ कट कर देती ये गाड़ी, जब भी इंजन ब्रेकिंग शुरू हो जाती है, क्योंकि आपकी गाड़ी जैसे ही दलान में जा रही है, तो वील्स जो है वही इंजन को घुमा रहे है, आपको फ्यूल देने की ज़रूरदी का है, जब इंजन को जो मुवमेंट है अंदर का वो वील्स ही गुमा रहे है, आपके वील्स जो है उनमें इतना अल्रेडी इनर्शीया की वजह ते से इतना ट्रेक्शन है कि वो इंजन को घुमा सके, ये वो सेम सिचूएशन है, दकका मानने वाले, ठीक है, बखका मार की उतल लो गा क्या गेर में रखा इसलिए एंजन और विल्स का कनेक्शन बना हुआ है फ्यूल सप्लाई होगी कट यानि कि जब भी आपको फ्यूल बचाना हो तो आपको गाड़ी को न्यूटरल में नहीं डालना है जब बल्कि उसको गेर में ही रहने देना है चाहे आप पहाड़ी से उतर रहे हो चाहे फुटफास से उतर रहे हो चाहे आप पुलिय से उतर रहे हो ठीक है अच्छा कुछ लोग गाड़ी को बंद कर देते हैं बंद करना एक मुर्खता है कई बार explain कर चुका हूँ, आप सब लोगों को पता ही होगा, अगर किसी को नहीं पता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, यह आई बिटन में एक वीडियो दिवी होगी, और वीडियो के एंड में वीडियो होगी, वो जा के देखिए कि क्यों गाडी की डलान में होते होगी, या कोई दिक्कत भी नहीं है, फ्यूल भी आपका यूज नहीं हो रहा है, नूटरल में करने की कोई ज़रुद नहीं हो, उमीद करता हूँ दोस्तों, एक बड़ा मिज वीडियो के साथ क्लियर होगया, तो दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिये, शेर कर दीजिये, उन लो कोई बाह Almasts, गयाओ के, बड़ा जयाओ Two लोसिए प्रिभार में करता ही हो, खा मैंन वहीं हो, भाल्य जामन लोसा Ale